नई फसल की आवक नजदीक आने के साथ ही sarson खल और तेल की कीमतों में गिरावट के चलते sarson में नरमी आई है। वहीं मिल डिलीवरी भाव में औसतन एक सौ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट देखने को मिली है। दरअसल देश भर की मंडियों में sarson की आवक लगातार बनी हुई है। नाफेड द्वारा लगातार घटे भाव में बिकवाली से sarson के भाव सप्ताह के शुरुआत में दबाव में कारोबार करते दिखाई दिए। मिलों की घटे भाव में मांग और नाफेड की ऊंची बोली के चलते सप्ताह अंत में कुछ रिकवरी भी देखने को मिली है। sarson उत्पादन में बढ़ोतरी को देखते हुए sarson खल export के सौदे काफी नीचे भाव में हो रहे हैं। फॉरवर्ड में खल की लेवाली अभी कमजोर है। जो बोली आ रही है वो कभी कम है। मिले भी sarson की फॉरवर्ड बोली स्पॉट भाव से 200 माइनस दो सौ पचास रुपये नीचे बोल रही है। sarson तेल में स्थिरता और सोया तेल में नरमी के चलते सोया और sarson तेल का अंतर बढ़कर बारह रुपये प्रति किलो हो गया है। साथ ही सरकार ने रियायती दरों पर खाद्य तेलों के आयात की अवधि को एक साल के लिए बढ़ा दिया है। दूसरी ओर व्यापार जगत सरकार से import ड्यूटी में बढ़ोतरी की उम्मीद लगा रहा है, ताकि सीजन के शुरुआत में क्रशिंग बढ़े। sarson का भाव फिलहाल सीमित दायरे में कारोबार करने की उम्मीद है, लेकिन जिस तरह से फॉरवर्ड के सौदे हो रहे हैं उसे देखते हुए टिकाऊ तेजी की उम्मीद नहीं ना के बराबर है। जानकारों का कहना है कि 15 फरवरी के बाद नई sarson की आवक का प्रेशर बढ़ने से sarson की कीमतें अपने सपोर्ट price से नीचे फिसलकर 300 से 500 रुपए तक टूटने की संभावना है। Bureau report, Market Times TV.